हलो बच्चो आप सबी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे आज हम सॉल्ट करने वाले हैं तो बहुत सिंपल और असान है तो इसको हम फटाफट से कर लेते हैं तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे तो बच्चो इसको बहुत ध्यान से देखिएगा अगर आपने एक बार देख लिया तो कभी भी आप भूलोगे नहीं यहाँ पर लिखेंगे हम टोटल नमबर ओफ टीम कितनी है फोर इसके बाद हम लिखेंगे टोटल नमबर ओफ मैचिज यह आपका फॉर्मला हो जाता है N ब्रैकेट में N-1 अपन 2 तो यह हो जाएगा आपका 4 ब्रैकेट के अंदर 4-1 अपन 2 तो इसके बाद हो जाएगा आपका 4 into 3 upon 2 12 upon 2 cut करने पर आपका निकल के आएगा 6 matches तो आपको पता चल गया आपके number of matches कितने हैं 6 तो इसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पर total number of rounds तो यहाँ पर आप ध्यान दिजेगा जब भी आपकी teamo की संख्या odd में होती है तो आपका उतने ही rounds होते हैं और जब आपकी teamo की संख्या even होती है तो आपके rounds की संख्या minus 1 हो जाती है तो इसका formula होता है n minus 1 तो यह हो जाएगा आपका 4 minus 1 is equal to 3 rounds और इसमें एक और खास बात होती है कि इसमें आपको किसी भी team में कोई buy देने की ज़रूरत नहीं होती है तो चलिए आप तयार करते हैं अपने rounds round 1 round 2 round 3 तो इस तरीके से आप 3 rounds बना लेंगे तो यहाँ पर इन सभी rounds में आपको एक team को fix करना होता है तो हम यहाँ पर fix करेंगे team 1 1 and 1 तो इन सभी rounds में हमने एक team fix कर दी है 1 अब इसके बाद यहाँ पर आप लिखोगे 4 arrow लगा के आप यहाँ लिखेंगे 2 उसके बाद इसके सामने लिखेंगे 3 और यहाँ पर आप इस तरीके से arrow लगा सकते हैं इससे हमें यह पता चलता है कि जो हमारा fixture में round है वो clockwise rotate कर रहा है इसे आप small box में बंद कर देंगे तो यह काफी attractive बन जाता है यहाँ पर आपकी आईगे team 3 यहाँ पर आजाएगी 4 जो कि यहाँ पर थी फिर आपकी यहाँ पर clockwise rotation में आ गई उसके बाद आपकी team 2 जो है उसके सामने आ जाएगी इसके बाद आ जाते हैं round number 3 में यहाँ पर भी आप इसको इस तरीके से box में बंद कर लेंगे तो यहाँ पर जो 3 team थी वो आ जाएगी आपकी 1 के नीचे 4 यहाँ shift हो जाएगा 2 सामने आ जाएगा तो यह इस तरीके से आपका 4 teams का जो cyclic method से league tournament का fixture है वो तयार हो गया है तो बच्चों यहाँ पर हर जीतने वाली team को 2 point मिलते हैं और draw होने वाली team को दोनों को 1 point मिल जाते हैं और जब team हार जाती है तो उसे मिलते हैं 0 point तो इसके लिए जो आपको लिखना होता है point system वो आप यहाँ लिखेंगे point system if a team win two two points are given in case of draw one point to to each team and in case of losing losing a match 0 0 point are are awarded are add the score of all the matches this team with maximum point will win तो इस तरीके से ये आपका फिक्षर पूरा हो जाता है उमीद है बच्चों ये वीडियो आपको काफी समझ में आया होगा जन बच्चों को इसमें कहीं पर कोई doubt है तो वो हमें comment box में बता सकते हैं तो बच्चों इस तरीके से आपका ये फिक्षर पूरा हो जाता है अगर आपको कहीं पर कोई doubt है तो आप हमें comment box में पूछ सकते हैं हमारे description box में what's up का number दिया हुआ है आप हमें वहाँ पे भी पूछ सकते हैं, कॉंटेक्ट कर सकते हैं, और साथी साथ उसके टेलिग्राम का भी लिंक दिया हुआ है, चैनल का, जिस पर आप इसी तरीके के इंपॉर्टन वीडियो के लिंक प्राप्त कर सकते हैं, तो उमीद है बच्चे ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेर करें अपने सबी दोस्तों में, जिनको फिजिकल एजुकेशन में प्राप्लम हो रही है, तो अगले वीडियो तक के लिए जय हैं, जय भारत! झाल, को लूए एक करें, जय हैं, जय हैं, जिए करें से आपको लूए जिए सबीजिसे, करें में औम करें कास apenas अइस करें,